अब लिखिए types of Triangles, types of Triangles. अब हम बात करने जा रहे हैं types of Triangles. अब जरा समझिएगा, ट्रायंगल के पास क्या-क्या होता है। तीन साइड्स होती हैं न, थ्री साइड्स होती है ना, और दो स्ट्रेट लाइन के बीच में जो एंगल्स होता है, यानी कितने एंगल्स होते हैं, यानी कि ट्रायंगल के पास जो है तीन साइड्स होती हैं और तीन एंगल्स होते हैं, ठीक है। तो ट्रायंगल के नाम कैसे दिए जाए? देखो नाम कई तरीके से दे सकते हैं। अब हम उसके साइड्स को बेस मान के हम उसका नाम दे सकते हैं, ठीक है। जैसे कोई किसी को चढ़ाता है, कहें लंबू है ये, हाइट से उसको चढ़ा दिया, कहें कल्लू है ये, कलर से उसको चढ़ा दिया, ठीक है। तो हम ट्रायंगल के नाम एक साइड्स के बेस पर उसका नाम बनाएंगे और एक एंगल्स के बेस पर उसका नाम बनाएंगे, ठीक है। देखो साइड्स के बेस पे चूंकि तीन साइड होती है तो तीन नाम उसके होते हैं। पहला होता है EquilateralTriangle, EquilateralTriangle. नहीं कुछ और बता रहे होंगे तो वहां बताया होगा हमने, बता कुछ और रहे होंगे, वो शायद पेरीमीटर आपके उसमें आया होगा तब वहां नाम बताया था हमने, लेकिन अब उसको डिटेल में पूरा बताना पड़ेगा ना। इक्विलेटरल में क्या होता है कि all three sides are equal, all three sides are equal, यानी कि EquilateralTriangle की तीनों साइड्स इक्वल होती हैं। समझ में आ गया? अच्छा, दूसरा है, देखिए अब अगर दो साइड इक्वल है तो इसको IsoscelesTriangle कहते हैं। IsoscelesTriangle को ऐसे बना दें, इसमें है two sides are equal, two sides are equal, यानी जिस ट्रायंगल की दो साइड्स इक्वल होती हैं तो उसको हम कहते हैं IsoscelesTriangle. नींद आ रही है क्या? ना लगता है, क्योंकि मैथमेटिक्स में नींद आती है लोगों को। तीसरा होता है ScaleneTriangle. Scalene Triangle में all three sides are different in length, are different in length.
यानी कि अगर किसी भी ट्रायंगल की तीनों साइड्स इक्वल, उसका नाम इक्विलेटरल। अरे अरे, अरे, तीनों साइड्स इक्वल तो उसका नाम इक्विलेटरल, दो साइड्स इक्वल एक डिफरेंट लेंथ की आइसोसेलेस, तीनों साइड्स अलग अलग लेंथ की स्केलिन। नोट करिए इसको, लिखते जाओ। असल वेरी गुड, नोट कर लिया कि उसका वो स्क्रीनशॉट ले ली, हाँ नोट करिएगा। अब देखो, अब जरा समझिएगा, अभी हम इसके जो नाम दे रहे हैं वो on the basis of sides दे रहे हैं। अब ट्रायंगल के पास तीन एंगल्स होते हैं, ठीक है। पहले जरा थोड़ा समझ लीजिएगा, एक कंडीशन, किसी भी ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम कितना होता है, 180 डिग्री, ये ध्यान रखिएगा। एक नोट करके लिख लीजिए पहले, तो फिर हम बात करें। The sum of three angles, three angles of a triangle is equal to 180 degree, यानी इससे बड़ा नहीं हो सकता, इससे छोटा नहीं हो सकता। 180 डिग्री होता है। बड़े क्लास में जाओगे तो प्रूफ किया, इसको प्रूफ करके दिखाया जाएगा कि होता है, पक्का होता है, ठीक है। थोड़ा और बड़े हो जाओ, अभी थोड़ा छोटे हो, और एक आध बर्थडे आए फिर बताया जाए आपको। अब जरा समझिएगा, तो अब हम उसके एंगल्स पर बेस्ड उसके नाम देने जा रहे हैं। देखो ध्यान से, सबसे पहले acute angled triangle, acute angled triangle, acute angle triangle क्या होता है? देखिए, जिस ट्रायंगल के तीनों एंगल एक्यूट होते हैं, यानी कि इसमें क्या होता है कि all three angles are acute, three angles are acute. अच्छा देखिए, हमें साइड से कोई मतलब नहीं है, सभी तीनों एंगल एक्यूट है और तीनों साइड इक्वल हैं, तो वो इक्विलेटरल भी है और एक्यूट एंगल ट्रायंगल भी है, नहीं समझे? तो सभी एक्यूट का मतलब क्या हुआ? Less than 90 degree. एक्यूट का मतलब क्या हुआ? जरा नेट चेक करिए, आ रही है अब? अब आ रही है? अब आ रही है? नेट चेक करिए, नेट तो नहीं वीक है, एक मिनट को, नेट तो ठीक आ रहा है, मेरा भी ठीक है। अब आ रही है आवाज?
अब नेट तो वाईफाई लगा हुआ है, स्पीड तो ठीक आ रही है। अब ठीक है, वो बीच बीच में एक्चुअली में पाँच छः सौ किलोमीटर वेव को जाना पड़ता है, रास्ते में चाय नाश्ता करने लगती होगी। तो ऑल थ्री एंगल्स एक्यूट हमने बताया। एक्यूट का मतलब क्या होता है? देखो जीरो तो जीरो तो हो नहीं सकता, कोई ट्रायंगल ऐसा नहीं बन सकता जिसका एंगल जीरो डिग्री हो। तो जीरो से नाइन्टी के बीच कुछ भी हो सकता है, लेकिन शर्त एक है कि तीनों एंगल एक्यूट होने चाहिए और तीनों का सम कितना होना चाहिए। जैसे मैं आपसे दे दूं, हाँ जैसे मैं दे दूं कि क्या अगर मान लिया 25 डिग्री, 75 डिग्री और 60 डिग्री, हमने तीन एंगल दे दिए, हमने कहा भाई क्या ये तीन एंगल किसी ट्रायंगल के एंगल्स हो सकते हैं? तो आपने कहा भाई तीनों एक्यूट हैं और, और नहीं तीनों एक्यूट हैं, और आपने कहा सर ने कहा था अगर all three angles are acute तो that is acute angle triangle, लेकिन उसके साथ कंडीशन भी लगी हुई है, तीनों एक्यूट हो लेकिन तीनों का सम 180 डिग्री होना चाहिए। तो क्या ये 180 डिग्री हो रहा है? हो रहा है? नहीं हो रहा है, so it is not possible. ठीक है, तो, तो अगर सभी एंगल्स एक्यूट है तो इसको कहते हैं Acute AngledTriangle. दूसरा देखिए right angled triangle, right angled triangle ऐसे बनाए दे रहे हैं। अब क्या तीनों एंगल राइट हो सकते हैं? नहीं हो सकते ना। आ, देख राइट एंगल कितने डिग्री का होता है? तो क्या तीनों 90 हो सकते हैं? किसी ट्रायंगल के तीनों एंगल 90 हो सकते हैं? नहीं हो सकते ना, क्योंकि तीनों का सम कितना होना चाहिए? तो फिर तीनों 90 तो नहीं हो सकते। क्या दो 90 हो सकते हैं? हो सकते हैं। दो का सम कितना हो जाएगा? दो का सम कितना हो जाएगा? और तीसरा क्या करेगा? तीसरा कहाँ जाएगा? मतलब एक मिनट, तीनों एंगल 90 नहीं हो सकते, ठीक है। अगर दो एंगल में 90 कर दूंगा तो तीसरे की वैल्यू जीरो होनी चाहिए। अब किसी ट्रायंगल का एक एंगल जीरो कर दोगे तो क्या हो जाएगा? वो तो लाइन स्ट्रेट बन जाएगी लाइन, तो ट्रायंगल बनेगा।
अरे ये कैसे हो सकता है, बन जाएगा। यानी कि आपके ट्रायंगल में दो एंगल 90 नहीं हो सकते, तीनों तो हो ही नहीं सकते, तो एक एंगल होगा ना, एक एंगल हो सकता है। तो आप क्या कहेंगे, जिस ट्रायंगल का एक एंगल 90 डिग्री हो। अभी यहां तो हमने कहा all three angles are acute, लेकिन यहां पर राइट में ऐसा नहीं हो सकता है। तो if one angle is 90 degree, if one angle of triangle is 90 degree, then it is known as right angle triangle. Language लिख लेंगे ना, if one angle of triangle is 90 degree, अच्छा एक 90 होगा तो अदर टू अपने आप एक्यूट हो जाएंगे, एक 90 हो जाएगा तो अदर टू अपने आप एक्यूट हो जाएंगे। Then, then triangle is known as, known as acute angled, sorry right angle triangle, right angled triangle. तो ये आपका राइट एंगल ट्रायंगल का हो गया, ठीक है। अब जरा समझिएगा, तीसरा है ऑब्ट्यूज। ऑब्ट्यूज पहले ये लिखिए, अच्छा obtuse angled triangle. ऑब्ट्यूज कितने डिग्री का होगा? तो 90 से बड़ा तो एक ही एंगल हो सकता है, तीनों हो सकते हैं। तो आप लिखेंगे if one angle of triangle is obtuse, ये नोट कर लिया, तो इसी में हम बढ़ाते हैं, if one angle of triangle is obtuse, obtuse then triangle is known as obtuse angle triangle, obtuse angle triangle. ये डेफिनेशन इसकी लिख लीजिएगा। If one angle of triangle is obtuse then triangle is known as obtuse angled triangle. ठीक है, अब जरा देखिएगा, अब ये तो हो गए ट्रायंगल के नाम according to their side and according to their angles. अब कुछ बातें और ट्रायंगल के बारे में समझ लीजिएगा। देखिए, एक होता है इंटीरियर, एक होता है एक्सटीरियर। क्या कहते हैं? इंटीरियर एंगल्स एंड एक्सटीरियर। देखिए, पहले तो हम बात करते हैं इंटीरियर एंगल्स। इंटीरियर एंगल्स जरा ध्यान से समझिएगा क्योंकि ये थोड़ा सा टेक्निकल नाम है। देखो ध्यान से, ये ट्रायंगल दिख रहा है आपको, ये ट्रायंगल दिख रहा है, तो इसके अंदर के जितने भी एंगल्स हैं, अंदर के एंगल मतलब ये वाला एंगल, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल, इसको कहते हैं इंटीरियर एंगल्स। क्या कहते हैं? जरा समझिएगा, ये बताइए इस वाले एंगल का नाम कैसे, नेमिंग कैसे करोगे? हाँ, इसका, इसका, हाँ समझ में आ गया एंगल। तो आप शॉर्ट में लिख सकते हो कि angle A, angle B and angle C. अगर मैं इस प्रकार से लिख रहा हूं इसका मतलब अंदर के एंगल में ले रहा हूं, आर इंटीरियर एंगल्स। क्या कहते हैं इसको? Are interior angles. अब जरा समझिएगा, थोड़ा सा सावधान। दूसरा होता है एक्सटीरियर एंगल। एक्सटीरियर के साथ एक बार और इंटीरियर आएगा, लेकिन नाम होगा and interior opposite angles, and interior opposite angles. जरा नाम पे जाइएगा, थोड़ा सा डिफरेंट नाम है, जरा समझिएगा, सावधान। देखो एक्सटीरियर पॉइंट की बात नहीं कर रहा हूं, exterior angle and interior opposite angle. देखो ध्यान से, इसकी किसी भी एक साइड को एक डायरेक्शन में बढ़ा दीजिए। देखो हमने इसको ऐसे बढ़ा दिया, डी तक बढ़ा दिया, तो बाहर से जो एंगल बना है ये वाला, ये एंगल कहलाता है एक्सटीरियर एंगल। क्या कहलाता है? इसका नाम कैसे लिखोगे? हाँ, तो आप लिखेंगे angle A C D is exterior angle. बात समझ में आई? अब जरा समझो, इसमें कितने इंटीरियर हैं? थ्री हैं, लेकिन जो इसके साथ जुड़ा हुआ है उसको छोड़ के जो अदर टू होंगे उन्हें इंटीरियर अपोजिट एंगल्स कहेंगे। समझ में आई बात? मतलब इस, अगर इस पॉइंट की आप बात कर रहे हो तो यहां लिखेंगे here angle B and angle A are, ये क्या होंगे? Interior opposite angles, interior opposite angle. समझ में आ रही बात? मतलब देखिए वैसे तो ये इंटीरियर है, लेकिन जिस एक्सटीरियर की हम बात कर रहे हैं, जिसकी मैं बात कर रहा हूं, उसके, उससे जो जुड़ा हुआ एंगल है उसको छोड़ के जो बचे, बचे हुए दो एंगल हैं उन्हें कहेंगे इंटीरियर अपोजिट एंगल्स। ठीक है, जैसे मैं ये पहली पॉइंट लेता हूं, जैसे मैं दूसरा पॉइंट लेता हूं, अगर मैं कोई भी एक साइड बढ़ा देता हूं, मैं इसको बढ़ा देता हूं तो इसका नाम ई दे देता हूं, तो ये एंगल कहलाएगा एक्सटीरियर। क्या नाम है इसका? ये बी एस सी दिख रहा है बाहर वाला, इसकी मैं बात कर रहा हूं ना, बी ए ई है ना, तो बी ए ई एक्सटीरियर है और इसके लिए इंटीरियर अपोजिट कौन कौन से हैं? ये, ये दो। जब मैं सी बात कर रहा हूं तो अंदर वाले बात कर रहा हूं, ठीक है। तो हर एक्सटीरियर के लिए अपोजिट इंटीरियर समझ में आ गया, यानी आप लिखेंगे कि angle B A C, sorry B A E, ये कैसा है? ये है एक्सटीरियर एंगल, एक्सटीरियर एंगल, और एंगल बी और एंगल सी ये क्या है? ये है interior opposite angle, interior opposite angles. समझ में आ गई बात कि एक्सटीरियर क्या होता है और उनके इंटीरियर अपोजिट क्या होता है। इनके नाम भी याद रखिएगा, लर्न करने पड़ेंगे आपको, ठीक है। अब कुछ पर्टिकुलर टाइप के क्वाड्रिलेटरल हैं, उन्हें लिखिएगा, types of quadrilateral, types of quadrilateral. Quadrilateral का मतलब क्या होता है? केवल ऐसा बोलेंगे आप, quadrilateral is a four side, four sided closed figure. नहीं समझे? मतलब अगर मैं फोर साइड केवल बना देता हूं, अभी मैं फोर साइड बना रहा हूं, मैंने बनाया एक साइड, दो साइड, तीन साइड, चार साइड, है क्वाड्रिलेटरल। हाँ, तो आप क्या कहेंगे, फोर साइडेड क्लोज फिगर होना चाहिए, ठीक है। तो, तो क्वाड्रिलेटरल की डेफिनेशन क्या लिखेंगे, फोर साइडेड क्लोज फिगर, ये क्वाड्रिलेटरल होता है, ठीक है। अब वो साइड्स के नाम बदलते जाएंगे और उसके नाम आपको समझ में आते जाएंगे। नंबर वन लिखिए ट्रेपेजियम, मतलब क्वाड्रिलेटरल के टाइप हैं ट्रेपेजियम। देखो ट्रेपेजियम में क्या होता है, देखिए ट्रेपेजियम इज ए क्वाड्रिलेटरल, ये क्वाड्रिलेटरल के पार्ट है। मैं इसका एक अभी वो बना दूंगा ट्री टाइप का। देखिए अगर किसी क्वाड्रिलेटरल की कोई दो अपोजिट साइड्स पैरेलल हों, ये अपोजिट साइड्स पैरेलल हैं, ठीक है, पैरेलल जानते हो ना, पैरेलल हमने क्या बताया था कि दोनों लाइनें कहीं मिलेगी नहीं और दोनों के बीच की डिस्टेंस सेम रहेगी। अगर ये पैरेलल हैं तो ये ट्रेपेजियम होगा। इसका कोई भी शेप कोई भी हो सकता है, मतलब ये लंबाई कुछ भी हो सकती है। तो अगर ए बी सी डी कर दूं तो आप क्या कहेंगे कि any two opposite sides are parallel. तो लिखिए इसकी definition, a quadrilateral, a quadrilateral with one pair sides is, sorry, with one pair of parallel sides, a quadrilateral with one pair of parallel sides is a trapezium, is a trapezium. यानी कि अच्छा पैरेलल लिखते कैसे हैं कि जैसे ए बी है और उसके पैरेलल डी सी है तो बीच में ये साइन लगा देते हैं आप, दो लाइन खींच देंगे पैरेलल, ये पैरेलल साइड्स होती हैं, ठीक है। नहीं नहीं, ये पैरेलल कैसे होंगी, तो ये तो ऐसे जा रही है, ऐसे जा रही है। अगर इसको आगे मिला दें कहीं ना कहीं जाके मिल जाएंगी, नहीं मिल जाएंगी। हाँ, अगर वो पैरेलल हो जाएंगी तो नाम चेंज हो जाएगा, ठीक है। नीचे लिखिए, अगर, अगर ऐसा हो जाए कि ए डी और बी सी इक्वल हो जाए, पैरेलल तो नहीं हो सकती है, यानी नॉन पैरेलल साइड इक्वल भी हो जाए, यानी कि ये एक ऐसा ट्रेपेजियम है जिसमें नॉन पैरेलल साइड इक्वल है, ठीक है, तो इसको हम कहते हैं आइसोसेलेस ट्रेपेजियम। तो लिख लीजिएगा, if A D is equal to B C, A D is equal to B C, यानी ये क्या है, ये नॉन पैरेलल साइड्स। यहाँ ब्रैकेट लीजिएगा, ब्रैकेट बनाइए, लिखिए non parallel sides are equal, non parallel sides are equal, non parallel sides are equal, then it is known as isosceles trapezium. इसको क्या कहते हैं, ट्रेपेजियम। इसकी, इसकी साउंड धीमे थी ना, हैं? हाँ, आपकी आवाज़ बहुत धीमे आ रही थी, हम कह रहे थे लेकिन अब आप मान नहीं रहे थे, हम जो हम सुन रहे थे। खैर, ये समझ में आ गया। अब लिखिए पैरेललोग्राम, ये ट्रेपेजियम हो गया, इसको याद भी रखिएगा, पैरेललोग्राम। दूसरा है पैरेललोग्राम। देखो पैरेललोग्राम भी एक फोर साइडेड क्लोज फिगर है, यानी कि क्वाड्रिलेटरल है। खासियत देखो यार ध्यान से, पैरेललोग्राम में क्या होता है, ये ऐसे बनता है। देखिए ये अपोजिट साइड पैरेलल है, ए बी किसके पैरेलल है, डी सी के, और ये अपोजिट साइड इसके पैरेलल हो जाएगी। हमको ये दो एरो इसलिए बना दिया दिखाने के लिए कि ये इसके पैरेलल है, और अपोजिट साइड पैरेलल होंगी दोनों, दोनों पेयर। वहां पर क्या था, एक पेयर पैरेलल था ना, या दोनों पेयर पैरेलल हैं और अपोजिट साइड्स आर इक्वल। यानी आप लिखिए in parallelogram opposite sides are parallel and equal, opposite sides are parallel and equal, opposite sides are parallel and equal and opposite angles are equal, and opposite angles are equal. मतलब समझिएगा, देखिए ध्यान से, यानी कि ए बी किसके पैरेलल है, डी सी के, ठीक, बी सी किसके पैरेलल है, ए डी के, ठीक है, ए बी किसके इक्वल है, डी सी के, बी सी किसके इक्वल है, ए डी के, एंगल ए किसके इक्वल है, एंगल सी के, angle A is equal to angle C और angle B is equal to angle D, ठीक है। तो ये हो गया आपका पैरेललोग्राम। अब देखो यही पैरेललोग्राम, पूरी कंडीशन यही हो लेकिन हर एंगल 90 डिग्री हो जाए तो इसी पैरेललोग्राम का एक निक नेम हो जाता है रेक्टेंगल। क्या हो जाता है, रेक्टेंगल। तो अगला लिखिए रेक्टेंगल, तीसरा है रेक्टेंगल। क्या रेक्टेंगल को हम पैरेललोग्राम कह सकते हैं? कह सकते हैं, बस शर्त भाई देखो सब कंडीशन तो फॉलो कर रहा है ना। अपोजिट भाई रेक्टेंगल में क्या आपको दिख रहा है, अपोजिट अपोजिट एंगल्स भी इक्वल हैं, अपोजिट साइड्स पैरेलल भी हैं, अपोजिट, अ, अ, साइड्स इक्वल भी हैं। केवल एक कंडीशन और बढ़ गई, क्या हो गई कि all the angles are 90 degree. तो आप लिखेंगे अब पैरेललोग्राम, मतलब ये खुद पैरेललोग्राम है, अब parallelogram in which all the angles are right angles, all the angles are right angles are is rectangle, is rectangle.
आप देखिए यही पैरेललोग्राम ले लें, एंगल 90 डिग्री ना लें, लेकिन सब साइड इक्वल कर दें, तो ये कहलाएगा रोम्बस। क्या कहलाएगा? रोम्बस। तो लिखिए अगला रोम्बस। रोम्बस यानी ऐसा पैरेललोग्राम, जब मैं देखिए जब मैं कह रहा हूं पैरेललोग्राम तो फट से उसकी प्रॉपर्टीज ये आपके दिमाग में आ जानी चाहिए कि opposite sides parallel, opposite sides equal, opposite angles equal. ठीक है, रोम्बस में लिखिए a parallelogram in which all the sides are equal, a parallelogram in which all the sides are equal is rhombus, is rhombus. ठीक है, अब अगर ये रोम्बस हो गया, रोम्बस में आप ऐसे बना दीजिए पैरेललोग्राम, लेकिन सभी साइड्स इक्वल बनाइएगा, ये इसके पैरेलल, ये इसके पैरेलल, और सभी साइड्स इक्वल हैं। अब देखिए अगर यही रोम्बस सभी साइड्स इक्वल हों, सभी एंगल 90 डिग्री हो जाएं, तो इसी को स्क्वायर कहते हैं। या अगर रेक्टेंगल हम ले लें और रेक्टेंगल में सब कुछ हो, साथ में सभी साइड्स इक्वल हो जाएं, तो ये क्या कहलाएगा? स्क्वायर। तो लिखिए square, square. A rectangle in which all the sides are equal, a rectangle in which all the sides are equal is a square. एक और लास्ट लिखिए काइट। काइट, काइट देखी होगी आपने। काइट में क्या होता है, ये इसके इक्वल होता है ऐसे, और ये इसके इक्वल होता है, यानी ये वाली साइड इसके इक्वल है। थोड़ा इसको बड़ा कर दो जिससे लगे कि ये इक्वल है लेकिन अलग कहीं मिले, और ये इसके इक्वल है, ये वाली साइड इसके इक्वल है। ठीक है, यानी ये जो एडजेसेंट साइड्स होती है इक्वल होती है। लिखिएगा a quadrilateral, a quadrilateral with two pairs of equal adjacent sides, with two pairs of equal adjacent sides.